हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास और अगर आप Facebook पर कवर फ़ोटो लगा रहे हो अपनी आईडी पर या पेज पर, आपको कैमरे के निशान पे जाना है, अपलोड फ़ोटो पे आप टच कर रहे हो तो आपको यहाँ पे ये दिक्कत देखने को मिल रही है, this photo is not large enough to use as a timeline. इसको ठीक कैसे करें मैं आपको बताता हूँ। तो फ़ोटो मेरा गैलरी में है और मैं उसी को लगाना चाहता हूँ, मैं वही फ़ोटो लगाना चाहता हूँ, कोई और फ़ोटो नहीं लगाना चाहता। आप जाइए सिंपल प्ले स्टोर में, यहाँ पे आप सर्च करें Pixel Lab, Pixel Lab search कर लीजिए और इसको इंस्टॉल कर लीजिए इस एप्लीकेशन को। फिर इसे ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपके पास इसका होम पेज आ जाएगा, जो कि कुछ इस तरीके का होगा, ऐसा पेज आएगा। ऊपर आपको प्लस के आइकन पे टच करना है, फ्रॉम गैलरी पे जाना है, यहाँ पे तीन डॉट पे टच करना है, ब्राउज़र पे जाना है और अपनी फ़ोटो को सिलेक्ट करना है। ये रहा मेरा फ़ोटो, मैं इस पे टच करता हूँ। इसके बाद आप इस फ़ोटो को एडजस्ट कर लीजिए, क्रॉप कर लीजिए जितना आप लगाना चाहते हो। मैं ये फ़ोटो को इतना कर लेता हूँ यहाँ पे, क्योंकि ये फ़ोटो ज़्यादा बड़ा है, इतना कर लेता हूँ। नीचे राइट ऑप्शन पे टच करते हैं, इसे सेट कर लीजिए पूरे पेज पे, यहाँ पे ऐसे करके। सेव ऑप्शन पे टच करिए, सेव इमेज कर दीजिए और सेव कर दीजिए। फिर जाइए आप सिंपल अपने Facebook में, कैमरे के निशान पे जाइए, अपलोड फ़ोटो पे जाइए फिर से और नया वाला फ़ोटो जो हमने एडिट किया है उसे देखिए। ये रहा फ़ोटो, मैं सिलेक्ट करता हूँ, देख सकते हो फ़ोटो यहाँ पे दिखा रहा है। फ़ोटो एकदम ब्लैंक है इसलिए यहाँ पे नहीं शो हो रहा है। वैसे अगर फ़ोटो मेरा ब्लैंक नहीं होता तो सही से दिखाता। मैं थोड़ा सा एडिट कर देता हूँ उसको सही से ताकि समझ में आए आपको। मैं इसको ऐसे कर देता हूँ, ऊपर सेव इमेज पे टच करते हैं, सेव इमेज कर देते हैं और सेव कर देते हैं यहाँ पे। अब फिर से हम फ़ोटो को सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि हमने फ़ोटो में थोड़ी चेंजिंग करी है, इस पर टच करते हैं, अपलोड फ़ोटो पे आते हैं, ये रहा नया वाला फ़ोटो, सिलेक्ट करते हैं तो देख सकते हो फ़ोटो आ चुका है। सेव ऑप्शन पे टच करते हैं और हमारा कवर फ़ोटो लग जाएगा। मैं इसे बंद कर देता हूँ और सेव ऑप्शन पे टच करता हूँ तो देख सकते हो कवर फ़ोटो लग गया है। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।